हेलो स्टुडेंट्स गुड मॉर्णिंग जैमा मदेव आयम गरिस्मा गुंडेलेन आयम यूर ट्रोइंग टीचर लास्ट पिरेड में आप लोगों को ट्राइंगल से स्टार कैसे बनाना है वो सिखाया था आज में आप लोगों को फिर से जहोमेट्रिकल सेप से कैसे डीजा कौन सा पेज निकलना है पेज नंबर 16 देखो क्या लिखा है वोमितिक आकारो बड़े दोता सिखो यारी की लर्न टू ड्रोविज जहोमेट्रिकल सेप उसके लिए आप लोगों को स्केल और पैंसल की जरूरत पड़ेगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्केल में आप युज हम लोग करेंगे यह 0 तू 15 से मी, ओक हो गया अब 15 यानि की 5 प्लस 5 प्लस 5 15 तो हम 0,25 पर यहां पर पोंट करेंगे और 10 पर पोंट करेंगे, ओक हो गया, अब यहां पे फिरसे हम लोग स्लिपिंग लाइन में स्केल रखेंगे तो 0,25 से मीं तब Slipping Line करेंगे और फिर से ऐसे Standing Line 0 to 15 Semi यहां पर कितना Semi 0 to 5 यह 0 to 5 अगर पूरा हम लोग करेंगे तो 0 to 15 Semi ओके यह इतना पाट है न वो 0 to 5 Semi अब फिर से नीचे कितना Semi आईगा 0 to 5 Semi यहां पर फिर से हम लोग 5 पे और 10 पे पॉइंट करेंगे ओगे इतना अब Slipping Line में देखो 5 और 10 पे जो भी पॉइंट आ रहा है ना Scale में देखो यहां पर अच्छी तरह से हम लोगों ने पॉइंट किया था 5 और 10 पे पॉइंट किया था अब फिर से हम लोग 15 तू 0 to 15 Semi ओके Slipping Line हो गई यहां पर जो छोटी सी 0 to 5 Semi के हम लोगों ने Slipping Line की इसी तरह से 0 to 5 Semi की Standing Line Complete यह दोनों साइट 0 to 5 Semi के S Standing Line कर देंगे ओके भुगया Complete देखो किसकी साइन हुई प्लस की साइन हुई अब आप लोगों को देखो यहां पर बीच में ऐसे Cross करके दिया है तो हम लोग एक Square Square की 4 लाइने Same होती है तो यह Corner और यह Corner को हम लोग Joint कर देंगे चारो साइड आप लोगों को एसे ही Complete करना है हो गया इतना अब आप लोगों को देखो बीच में छोटा सा Square दिया है तो आप लोगों को एसे ही Major करके बीच में छोटा सा Square करना है मैंने कितना Same का लिए Zero to two Same का छोटा सा Square है वो किया है बीच ओ बीच मेंने Zero to two Same का स्क्वेल Complete कर दिया Easy है कुछ hard नहीं आप लोगों को छोटी सी Scale लेनी है छोटी Scale में आप लोगों को Zero to fifteen Same का दिया है 15 Same का हम लोगों ने 5-5 करके Part कर दिया अब आप लोगों को क्या करना है हम लोगों ने Draw कर लिया इसके अंदर आप लोगों को Outline देनी है तो उसके लिए आप लोगों को Black कलर निकालना पड़ेगा और पूरे में आप लोगों को Scale का Use करके Outline देनी है हम लोगों ने पूरे में Outline है वो दे दी अब आप लोग इसके अंदर Color दिया है आप लोगों को पे Pink and Blue कलर ले रही हूं तो बीच में जो छोटा सा Square है वहाँ पे मैं Pink कलर लिया है मैंने और Color कैसे आप लोगों को Fill Up करना है इसे गोल-गोल घुमाते हुए Mix करना है Okay, Complete अब बड़ा सा Square है उसके अंदर मैंने Blue कलर लिया है यह मैंने Blue कलर Complete कर लिया Pink and Blue अब Blue कलर मैं यहाँ पे फिर से ले रही हूं जैसे मैंने सिख्या वेसे ही आप लोगों को इसे गोल-गोल घुमाते हुए Color है वो Fill Up करना है अब यहाँ पे फिर से दिख्यक है वो दिखाईनी देना चाहिए अच्छी तरह से आप लोगों को Mix करना है Color है वो बाहर ना निकले एक दुसरे में ना चला जाए वो आप लोगों को धियान रखना है Blue कलर हो गया अब हम लोग Pink कलर लेंगे कहीं पे भी आप लोगों को Light लग रहा है तो फिर से आप लोग कलर है वो उपर खुमा सकते हो कम्प्लिट हमारा ग्राइंग जैसा हम लोगों ने देखो यहाँ पे रेड दिया है तो उसकी जगह पे हम लोगों ने Blue कलर लिया है यलो है तो उसकी जगह पे हम लोगों ने Pink कलर लिया है जहाँ पे भी आप लोगों को Red कलर लग रहा है वहाँ पे आप लोग Blue कलर ले सकते हो कोई भी कलर आप लोग है वो अपना Favorite कलर दो कलर आप लोगों को लेना है ओके जब स्कुल्डरी ओपन होगी तब मैं बुक में आच्छी तरह से चेक करूंदी जैसे मैंने सिखाया स्केल का Use कैसे करना है सेमी कितना लेना है वो आप सब लोगों को Complete करना है और सेमी यहाँ पे लिख के रखना है